बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, हम लोग पहले एक कहानी सुने हैं जो टिटहरी का है और उस टिटहरी के कहानी के अंत में हम लोगों को ये चीज़ देखने को मिला या सुनने को मिला कि सचमुच में एक छोटे जीव के, छोटे जंतु के पास कितनी शक्ति है कि समुद्र को भी हिला दिया या समुद्र से अपने अंडे को वापस करा लिया। मित्रों उसी क्रम में एक्चुअली ये कहानी दमनक और संजीवक के बीच की है और संजीवक दमनक के अधिकार को ले लिया था, उसके पद को ले लिया था, इसलिए दमनक संजीवक को उसके मित्र पिंगलक के विरुद्ध भड़काने के लिए इन कहानियों को सुना रहा था। सचमुच में संजीवक और पिंगलक काफ़ी नज़दीक के दोस्त थे और उनके विरुद्ध एक एक करके पिंगलक को और संजीवक को दमनक ने उन, उनके विरुद्ध बातों को बता करके सचमुच में आप लोग दोस्त नहीं हैं बल्कि एक दूसरे के दुश्मन हैं और इन्हीं को ध्यान में रख के इन कहानियों को सुना रहा था। सचमुच में जब ये चिड़िया ने अपने अंडे को समुद्र से वापस करा लिया, सचमुच में चिड़िया काफ़ी छोट थी और समुद्र इतना बड़ा अंत में उसे अंडा को वापस करना पड़ा। तो इस कहानी को सुनाने के बाद दमनक ने संजीवक से कहा कि इसीलिए कहता हूँ कि शत्रुओं को छोटा जानकर उसे नज़रअंदाज नहीं करना है और उसके लिए हरदम तैयार रहना है। दमनक की बात सुनकर फिर संजीवक ने बोला, मित्र, सचमुच में वो पिंगलक के विरुद्ध उसको भड़का रहा था। मित्र, बात तो तुम्हारी ठीक है, पर मैं कैसे मान लूँ कि पिंगलक मुझसे रुष्ट है और मुझे मारना चाहता है, क्योंकि अभी कल तक तो वह मेरे प्रति बहुत स्नेह भाव रखता आया है। सचमुच में ये मानने को तैयार नहीं है संजीवक की पिंगलक मेरे विरुद्ध कुछ कर सकता है, क्योंकि दोनों एक दूसरे के बहुत नज़दीक के दोस्त हैं। लेकिन अपनी बुद्धि विवेक से दमनक दोनों को अलग अलग भड़का रहा था कि आप आपस में लड़िए, क्योंकि दोनों एक दूसरे के दुश्मन हैं। फिर उसके बाद दमनक ने जब संजीवक ने कहा कि पिंगलक में कोई ऐसा गुण नहीं है जो दुश्मन के जैसा हो, तब दमनक ने कहा कि इसकी प्रमाण की क्या आवश्यकता है, तभी मैं आत्मरक्षा के लिए उसे मारने का प्रबंध करूं। सचमुच में वो संजीवक की बात सुनकर कहा कि वो तुम्हारा जो मित्र जो जिस पर तुम विश्वास करते हो पिंगलक, वो तुम्हारे विरुद्ध है और उससे बचने के लिए तुम्हें कोई ना कोई आत्मरक्षा कर उस उसको भी तुम्हें मारने का कोई ना कोई प्रयास करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि तुम पर वो वार कर दे। फिर दमनक बोला, इससे प्रमाण की क्या आवश्यकता है? यदि मन में तुम्हें मारने की पाप होगा तो आँखें लाल हो जाएँगी, भौवें चढ़ जाएँगी और होठों को चाटता हुआ तुम्हारी ओर क्रूर दृष्टि से देखेगा। अच्छा तो यह है कि तुम रातों रात चुपके से चले जाओ, आगे तुम्हारी इच्छा। अब उसने प्रमाण के लिए दमनक ने संजीवक को बताया कि पिंगलक अगर उसकी आँखें लाल हो जाए और ओठ चाटने लगे और तुम्हारी तरफ़ भयावह दृष्टि से देखे तो तुम समझ लो कि वो तुम्हारे विरुद्ध है और तुम पर वार करना चाहते हैं। और बाद में ये भी कह दिया कि अब तुम्हारी इच्छा, मैं दोस्त तुम हो, तुम्हारा भलाई के लिए मैंने इनको बात को तुम्हें बता दिया। तो सचमुच में यह कर कर दम दमनक वहाँ से चला भी गया और दमनक का एक और मित्र था करकट, और करकट से जाकर उसने अपनी योजना के बारे में बताया। लेकिन करकट अच्छा आदमी था, तो उसने कहा कि सचमुच में तुमने बहुत ही गलत काम किया, दो अच्छे मित्रों को तुमने आपस में लड़ाने के लिए इतना रचना रच रहे हो, ये बहुत ही खराब बात है, अच्छी बात नहीं। तो आ, लेकिन वो तो दमनक एकदम दृढ़ संकल्प था, क्योंकि बदला लेना था उससे संजीवक से, और संजीवक और पिंगलक को आपस में लड़ाना था। तो उसने अपना, दमनक ने अपना पक्ष रखा, मैंने झूठ बोलकर दोनों को एक दूसरे का ऐसा बैरी बना दिया कि भविष्य में एक दूसरे पर विश्वास ही नहीं करेंगे। सचमुच में दोनों को एक दूसरे से ऐसा लड़ा दिया, ऐसा बात बता दिया। यह सुनकर उसका मित्र जो करकट था वो इसको अपोज किया, इसके विरुद्ध उसने बहुत सारी बातों को कहा, लेकिन उसके बातों को वो माना नहीं और अपने पक्ष में या अपना पक्ष रखने के लिए दमनक ने कहा कि तुम नीति शास्त्र की बात नहीं जानते करकट, इसलिए इस प्रकार दुख व्यक्त कर रहे हो। शत्रु और रोग को कभी बढ़ने नहीं देना चाहिए। ये दमनक अपने मित्र करकट के बात को काटने के लिए कह रहा है। जो व्यक्ति ऐसा नहीं करता वह शत्रु के बलवान हो जाने और रोग के बढ़ जाने उसी के द्वारा मारा जाता है।
सचमुच में संजीवक को मारना चाहता था और उसे अपना शत्रु मानता था और शत्रु को आगे बढ़ने देना भी नहीं चाहता। संजीवक ने हमारा मंत्री पद हथिया लिया था। पिंगलक उसी की सलाह पर काम करने लगा था। यानी दोनों एक दूसरे के दोस्त थे और हमारे विरुद्ध दोनों ने संजीवक और पिंगलक पिंगलक ने काम किया, इसलिए दोनों मेरे शत्रु हैं। और हमारा शत्रु परास्त करने के लिए धर्म और अधर्म की बात नहीं होती है, आत्मरक्षा सबसे बड़ा धर्म है। ये कौन कहा? ये दमनक ने कहा कि शत्रु को मारना, उसे परास्त करना कोई धर्म नहीं की बात नहीं है। स्वार्थ साधन ही सबसे महान कार्य है। सचमुच में बहुत ही नीच प्रकृति या गिरे हुए बातों को वो सोच रहा है या नकारात्मक बातों को सोच रहा है दमनक ने कि स्वार्थ साधन ही सबसे महान धर्म है। सचमुच में अपना स्वार्थ साधन तो महान धर्म नहीं होना चाहिए। स्वार्थ साधन करते हुए कपट नीति से ही काम लेना चाहिए। सचमुच में स्वार्थ साधने के लिए तो कपट नीति चाहिए ही। जैसे उसने अपने पक्ष में एक कहानी के बारे में बताया कि एक कहानी है, चतुरक नाम एक गिदड़ था और उसकी कहानी इसी से मिलती जुलती है। और इस कहानी को के नाम सुनकर करकट ने कहा कि इस चतुरक गिदड़ की क्या कहानी है? और जब उसने कहानी सुनने की इच्छा व्यक्त की तो फिर दमनक ने उस कहानी को सुनाया। तो सचमुच मित्रों, ये बातें जो आपस में वार्तालाप हो रही है तो एक तो ईर्ष्या भाव से कभी भी इससे ये शिक्षा मिलती है कि कभी भी अगर मित्र के बारे में कोई हमारे समक्ष कोई शिकायत करे या मित्र की लड़ाने के लिए कोई बात करे तो उसके बातों पर ध्यान नहीं देना है, बल्कि सत्यता को जांच कर लेनी चाहिए, जो संजीवक और पिंगलक के बीच होने जा रहा है। दूसरी बात, जो एक अच्छा मित्र सचमुच में करकट एक अच्छा मित्र है, क्योंकि कभी भी सपोर्ट नहीं कर रहा है इन दोनों मित्रों को एक दूसरे से लड़ाने के लिए। तो एक अच्छा मित्र की ये गुण है। और साथ साथ जो अपने पक्ष में दमनक ने बात रखा कि शत्रु को परास्त करने के लिए धर्म अधर्म नहीं देखा जाता है, आत्मरक्षा सबसे बड़ा धर्म है, ये तो बात है। लेकिन स्वार्थ, जो अंतिम उसने बात कहा कि स्वार्थ साधन ही सबसे महान कार्य है। स्वार्थ स्वार्थ साधन करते हुए नीति के काम नहीं लेना चाहिए, नीति से काम नहीं चलता है। तो सचमुच में, लेकिन ऐसे बहुत सारे उदाहरण हमारे समाज में कहानियों के माध्यम से, कथाओं के माध्यम से, घटनाओं के माध्यम से भरी पड़ी है कि सचमुच में स्वार्थ सिद्धि के लिए लोग अपने प्राण तक को न्यौछावर कर दिए हैं। तो सचमुच में एक छोटा पद के लिए अगर हम दो दोस्तों को, संजीवक और पिंगलक को दमनक ने लड़ाने के लिए एक प्लान बना लिया, एक योजना बना लिया है तो सचमुच में ऐसा नहीं होना चाहिए। और साथ साथ दमनक के मित्र जो इस योजना को पूर्णतः खारिज कर रहा है करकट तो उस, उसको भी हमें सपोर्ट करना है, उसके भी बातों को ध्यान में रखना है। और यहाँ पर जो अंत में दमनक ने अपने अपने लिए कह रहा है कि स्वार्थ सिद्धि ही सबसे महान कार्य है। सचमुच में स्वार्थ सिद्धि महान कार्य नहीं है, लेकिन ये बात सत्य है, उसने सत्य कहा कि स्वार्थ सिद्धि जब करते हैं तो नीति अनीति कुछ भी नहीं रह पाती है। धन्यवाद मित्रों, बहुत बहुत धन्यवाद और आपका स्वागत है और मैं आशा कर रहा हूँ कि इस कहानी को आप पसंद करेंगे।